तो तो सो हेलो एवरिवन कैसे हो आप सब आप सब आप सब लोग ठीक होंगे तो आज की इस वीडियो में मैं आप आप पेंटिंग करने माला हूं इसके लिए मैंने इन सब आर्ट मेटिरियल का यूज किया है एन इसमें आप ब्रशे और वार्निश भी है canvas के frame के लिए मैंने stretcher यूज किया है वैसे इसमें stainer भी आता है जो सस्ता होता है लेकिन stretcher सबसे ज़्यादा best होता है और अच्छी quality का होता है इस canvas का size 24-30 है वाफी बड़ा और अच्छा size है इस वीडियो में मैं एक कपल का पोट्रेट बना रहा हूँ जिसे मैंने टरपनटाइन और कलर से मिला के एक लेयर चड़ा दिये टरपनटाइन मिलाने से कलर बहुत जादा पतला हो जाता है और वो बहुत जल्दी सूख जाता है इसलिए फर्स लेयर को अगर आप करना चाहते हैं तो टरपनटाइन से करें और एक लेयाउट बना ले और उसके बाद उसे सूखने का वेट करें उसके बाद कलर चड़ाएं अब अपने कलर को पैलेट में बनाकर उसे एक की बाद एक लगाते चलें जहाँ जहाँ पर जो जो कलर है वहाँ पर वही कलर पूट करें जैसा मैं कर रहा हूँ डाक टू लाइट जाने की कोशिश करें और इस वीडियो को देखते रहें आपको समझा जाएगा और इस बात का ध्यान रखे कि औल कलर सूखने में बहुत जादा टाइम लगता है तो अपने उंगलियों और हाथों को संभाल कर काम करें क्योंकि आपके हाथों और उंगलियों से काम खराब हो सकता है इसलिए मैं एक साइट से कंप्लीट करते वाया जा रहा हूँ ताकि वह बाद में दूसरी उंगलियों से खराब ना हो जाए मैं एक पूरी टूटोरियल लेके आने वाला हूँ जिसमें मैं बेस्ट टिप्स देने वाला हूँ तो अगर आप देखना चाहते हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले तो चलो वीडियो एंजोई करें हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 ह झाल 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 तो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक शेयर और कॉमेंट करना मत भूलना और सब्सक्राइब भी कर देना यार बहुत मैंने लगती है हम बिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल तब तक के लिए सी यू एंड टेक केर कर दो प्लाइब भी कर दो अच्छी है